लेकिन आयशा से जो भी था पर्सनल रिलेशन था, शादी का कोई वादा नहीं था, जैसा सलमान खान ने भी कहा कि वीकेंड के बारे में कोई शादी का प्रॉमिस नहीं किया।
बट मैं जहाँ तक मुनव्वर को जानती हूँ वो बिल्कुल भी वैसा नहीं है कि वो लड़की के लिए बोल।
आप देखो आयशा और नाजिला आज कहाँ है, कितने फेमस हो गए सारे, आप जैसे मीडिया वाले उसके पीछे पीछे जा रहे हैं, वो किसकी वजह से हुआ? munawar faruqui की वजह से हुआ।
लोग की बात यही थी कि वो वैसा नहीं है, उसको क्यों दिखा रहे हैं, प्लस वो एकदम जॉली नेचर है।
और जब आदमी का एक नाम हो जाता है तो उस पर इल्ज़ाम लगते ही है, कॉमन चीज़ है, बॉलीवुड में ये चलता ही है, चाहे वो सलमान भाई पे क्या इल्ज़ाम नहीं लगे, सारे बड़े बड़े एक्टर्स पे लगते ही है।
Hello guys, welcome to TellyMasala. मैं हूं अंबिका सिंह और आज हमारे साथ मुनव्वर के कुछ बहुत ही खास फ्रेंड्स हैं। हाँ, वही मुनव्वर जो बिग बॉस 17 में बहुत ही धमाल मचा रहे, बट आज हम उनके फैमिली फ्रेंड से जानेंगे कि क्या है, मतलब वो लोग किस तरह से तैयारियां कर रहे हैं। Because अगर आपको याद हो 28 तारीख को ही मुनव्वर का बर्थडे भी है और फिनाले भी 28 को ही है। तो चलिए जानते हैं, पहले मैं चाहती हूँ आप आपका नाम बताओ और क्या रिश्ता है आपका मुनव्वर से।
मेरा नाम रुखसार है और मैं मुनव्वर को एज अ फैमिली फ्रेंड से जानती हूँ। उनकी सिस्टर्स मेरे फ्रेंड है, तो मेरा उनके घर पर आना जाना है। मैं उनको पर्सनली देखी हूँ, मिली हूँ। जैसे मैं भी बहुत एक्साइटेड हूँ ये चीज़ के लिए कि उनका बर्थडे आ रहा है तो ट्रॉफी यहीं आए, डोंगरी ही आए, because जब लॉकअप के बाद भी जब वो जीत के आए थे वो बहुत बहुत बेस्ट खेल रहे हैं। सो
सर, क्या बताना चाहेंगे, आपका क्या रिश्ता है मुनव्वर से?
आ, हम मेरा नाम Kashif शाह है, मेरे एनजीओ युवा जन संघर्ष, मैं उसका फाउंडर हूँ। मेरा ऑफिस है डोंगरी पे ही और मेरा काफ़ी अच्छा क्लोज फ्रेंड है वो। काफ़ी टाइम से हम लोग पाँच छः साल से हम लोग उनको जानते हैं और लॉकअप से नहीं, बहुत पहले से जानते हैं, स्टैंड अप कॉमेडी करते थे तब से जानते हैं। और वो एक बहुत बेहतरीन इंसान है और डाउन टू अर्थ इंसान है, किसी की तरह का कोई तकब्बुर नहीं, कोई घमंड नहीं और सबसे अच्छे से मिलना, इसलिए हम लोग पूरी ताकत से उनका सपोर्ट कर रहे हैं। वैसे तो पूरा इंडिया ही कर रहा है और छोटा सा कंट्रीब्यूशन हम लोग भी दे रहे हैं। आज हम लोग ने एक इवेंट भी रखा है ब्लड टेस्ट फ्री का, जो मुनव्वर को सपोर्ट करे उसको भी, जो नहीं करे, बस ये डेडिकेट किया है munawar faruqui को कि ये CBC blood test free of cost होगा, जो भी munawar faruqui को सपोर्ट करेगा।
सो, जो गेम चल रहा है मुनव्वर का, उनके ऊपर कई इल्ज़ामात भी लगे हुए हैं आयशा की तरफ से, नाजिला की तरफ से। क्या आप लोगों को पता था नाजिला आयशा के बारे में?
बिल्कुल, नाजिला के बारे में पता था, आयशा के बारे में इतना पता नहीं था, क्योंकि नाजिला उसके साथ रहना, आना जाना, हम लोग को देखना कि हाँ भाई एक लड़की है, फिर फेमस हुए दोनों लोग, फेम मिला उनको। और आयशा का जैसा था कि बिग बॉस में आई, सबकी पर्सनल लाइफ होती है, आपकी भी है मेरी भी है, उसको कहीं ना कहीं जागरूक किया गया बिग बॉस में, यही होता है, वो गेम है, हम बिग बॉस को गलत नहीं बोल रहे, लेकिन बिग बॉस में वो आई, उसका हुआ एक चीज़। लेकिन आयशा से जो भी था पर्सनल रिलेशन था, शादी का कोई वादा नहीं था, जैसा सलमान खान ने भी कहा कि वीकेंड के बारे में कोई शादी का प्रॉमिस नहीं किया, कोई कमिटमेंट नहीं था, ठीक है, एक फ्रेंडशिप थी, जो भी हुआ उनका X Y Z personal relation था, वो हुआ। उसके बाद लोगों ने नापसंद किया, इसलिए उन्होंने लोगों ने एविक्ट किया उनको।
और रुखसार, आप क्या बताना चाहेंगी, आप कितनी अच्छी तरह से जानती हैं मुनव्वर को, अ, किस तरह के इंसान है वो, और जिस तरह से दो लड़कियां मिलके मतलब एक के बाद एक इल्ज़ाम लगा रहे हैं, आयशा के भी बहुत सारे इल्ज़ाम लगे, उन पर क्या बताना चाहेंगी?
मुझे देखिए ऐसा लगता है इस मैटर में कि मतलब आयशा का बोलना, अब वो एक ही तरफा हम लोग सुन रहे हैं, एक ही तरफा देख रहे हैं, क्योंकि मुनव्वर ने कुछ भी नहीं बोला है अभी तक, तो कुछ भी नहीं बोला है। तो ऐसा है कि जब तक का एक ही तरफा बात सुनेंगे तो ऐसा लगेगा सिर्फ वही सही बोल रही है, वही। मैं ऐसे नहीं बोल रही हूँ कि कोई लड़की कुछ गलत बोल रही है, पर हर चीज़ में ऐसा हो जाता है कि हम लोग को दोनों तरफ बात सुननी है। और वो, और जहाँ तक कि मैं जानती हूँ, मैंने देखा है, वो लड़का वैसा बिल्कुल नहीं है कि वो लड़कियों के साथ खेले या ये या वो। वैसे अभी इतने टाइम से यहाँ पर है, तो अगर ऐसे होता तो यहीं पर रहते हैं, मैं भी यहीं रहती हूँ, वो भी यहीं रहते हैं, तो बहुत पता चलता है कि इसने इसके साथ किया, पर कभी कभी ये चीज़ सुनने को नहीं मिली है। तो अभी एक गेम है, तो अब वो गेम के बाद ही ज़्यादा पता चले तो बेटर है। बट मैं जहाँ तक मुनव्वर को जानती हूँ, वो बिल्कुल भी वैसा नहीं है कि वो लड़की के लिए बोलो या कुछ, क्योंकि नाजिला का रिलेशनशिप एकदम ओपनली था, इंस्टाग्राम पे उन्होंने भी डाला है अपने, तो वो तो सबको ही पता था। बट ये आयशा का ऐसा था कि ऑल ऑफ सडन कुछ नया ही आया है। बट अभी let's see, because ये चीज़ को लेके भी फिर भी सबने सबने बताया, आयशा के घर जाने के बाहर जाने के बाद ऐसे लगा कि सबको ये चीज़ गलत ही लगी, कोई ने भी मुनव्वर का साथ नहीं छोड़ा ये चीज़ से रिलेटेड। तो ये चीज़ से फ़ैन फॉलोइंग या ये कुछ कम नहीं होता है।
अ, आप लोग जितने क्लोज हो मुनव्वर के, फैमिली फ्रेंड्स हो आप लोग, जब आयशा की एंट्री हुई, जब उन पर इल्ज़ाम पर इल्ज़ाम लगने लगे और आपने देखा होगा कि बाहर भी कई तरह की बातें चलने लगी थी, उस वक्त आप लोगों को कितना शॉकिंग था आप लोगों के लिए आयशा का नाम सुनने के बाद?
बिल्कुल शॉकिंग था, लेकिन हम लोग को इतना श्योर था कि मुनव्वर गलत नहीं हो सकता। ये कोई एक अंधा प्यार नहीं था हम लोगों का, लेकिन हमें पता है मुनव्वर कैसा इंसान है, वो गलत हो ही नहीं सकता। ये नहीं कह रहा कि वो एकदम फरिश्ता है, नहीं, लेकिन वो इस वक्त टू टाइमिंग थ्री टाइमिंग ये सब वो नहीं, वो अपने करियर पे फोकस कर रहा है। और जब आदमी का एक नाम हो जाता है तो उस पर इल्ज़ाम लगते ही है, कॉमन चीज़ है, बॉलीवुड में ये चलता ही है, चाहे वो सलमान भाई पे क्या इल्ज़ाम नहीं लगे, सारे बड़े बड़े एक्टर्स पे लगते ही है। लेकिन इतना कंफर्म है कि वो उसके फ़ैन में कोई कमी नहीं आई आयशा के आने से। अगर आई होती तो आज munawar faruqui टॉप फाइव में नहीं होता।
आ
और उससे एक और पता चला, जैसे हम लोग बाहर, अभी वो अंदर है, उनको कुछ भी नहीं पता है क्या हो रहा है बाहर, वो बहुत वो हो रहा है। बट यहाँ पर साले सारे सेलिब्रिटीज़ देख लो, इन्फ्लुएंसर्स देख लो, हर कोई के लिए यही है कि मुनव्वर जीत के आना चाहिए। तो इंसान का रिलेशनशिप अगर देखने जाए ना, तो दस के साथ बुरा हो कि एक के साथ तो खराब हो, या दस के साथ खराब हो कि यहाँ पर ऐसा नहीं है। यहाँ पर हर लोग के पास एक ही है कि नहीं मुनव्वर, नहीं मुनव्वर ऐसा नहीं कर सकता है। तो उससे ही मेरे हिसाब से सबको समझ जाना चाहिए कि वो वैसा नहीं है।
और आप देख सकते हैं कि जब आयशा के आने के बाद उसने कोई राज नहीं खोले, चाहते तो वो भी चीज़ें खोल सकता था, लेकिन उसने इज्जत किया लड़कियों की, जो भी नाम बाहर के आएंगे उसने वो नामों को प्रोटेक्ट करने के लिए उसने वो चीज़ें नहीं बोली। तो वो कितना डिसेंट बंदा है वो आप इसी से समझ सकते हैं। और munawar faruqui ट्रॉफी 110% जीतेगा और हमको पूरा भरोसा है, चाहे वो मुस्लिम्स हो, नॉन मुस्लिम हो, सिख, ईसाई, इंडिया के हर कोई लोग उसको पूरे वर्ल्ड से सपोर्ट कर रहे हैं। और हम चाहते हैं 28 तारीख को बर्थडे ट्रॉफी के साथ डोंगरी में बने।
आप उनकी बहनों के साथ भी आपका अच्छा Bond है। जब आयशा की एंट्री हुई तो उनकी सिस्टर्स का क्या रिएक्शन था, क्या मतलब उनके दिमाग में क्या?
मतलब सब लोग वो चीज़ को किसी को भी नहीं पता था कि ये ऐसे हो जाएगा। अब बिग बॉस का दूसरा नाम बोले तो ट्विस्ट ही है कि वो कुछ नया ही लाते हैं, तो वो थोड़ा सा सबके लिए शॉकिंग था। जैसे लाइक पास्ट में भी जो उन लोग दूसरे कपल्स लोग थे उन लोगों का भी जैसे हुआ था, तो वो थोड़ा शॉकिंग था। बट वो एक गेम है। बट मैं, मुझे सबसे ज़्यादा अच्छा ये लगता है कि मुनव्वर गेम को गेम की तरह ही खेल रहे हैं ना। उन्होंने पर्सनल लाइफ में अगर वो बोलते तो उन्होंने ये चीज़ बोली कि अगर मैं बोलूँगा मेरी तरफ से तो अगल अलग उनकी फैमिली का भी नाम आएगा, मेरी वो वो नहीं चाहते, तो उससे भी समझना चाहिए कि जब वो बंदा कुछ किसी की इज्जत नहीं उछाल रहा है तो वो वैसे नहीं हो सकता है।
और जिस तरह के इल्ज़ाम आयशा ने लगाए थे मुनव्वर के ऊपर कि उन्होंने उनको फिज़िकली यूज़ करने के लिए मतलब बहुत सारे कमिटमेंट भी दिए थे कि शादी करूँगा ये वो, लेकिन बाद में ये भी बोला कि हाँ वो सिचुएशनशिप ऐसा हम कह सकते, ऐसा कुछ था। बट आप लोगों का क्या पॉइंट ऑफ व्यू है इस पर?
उस पर मुनव्वर ने कोई कमिटमेंट नहीं किया था। ये बात क्लियर सलमान खान ने वीकेंड के वार पे क्लियर करी कि ना कोई शादी का कमिटमेंट था मुनव्वर। उसने बोला नहीं, उससे बोला कि आपने कोई कमिटमेंट नहीं, बोले फिर क्यों डर रहे हो? उन्होंने कहा था कि डर क्यों रहे हो? मैं वो ये डर रहा था कि और बाहर के चार नाम किसी के फैमिली मेम्बर्स के, लड़कियों के नहीं, फैमिलीज़ के, उनकी फैमिलीज़ के, मेरी फैमिलीज़ के नाम बाहर आएंगे, इसलिए वो डर रहा था और कोई बात नहीं थी। फिर जब उसको समझ में आया कि वो क्लियर कट था, फेम के लिए आया, आप माफ़ी मांगने मंगवाने के लिए आप बिग बॉस में गए, बाहर आके आप सॉर्ट आउट कर सकते थे। सलमान खान ने भी यही कहा और वो सच था कि बाहर आके भी आप माफ़ी मंगवा सकते थे, आपको वहीं जाके माफ़ी मंगवाना। आप देखो आयशा और नाजिल आज कहाँ है, कितने फेमस हो गए सारे, आप जैसे मीडिया वाले उसके पीछे पीछे जा रहे हैं। वो किसकी वजह से हुआ? munawar faruqui की वजह से हुआ। munawar faruqui बहुत उसका ब्राइट फ्यूचर है और वो आगे आने वाले टाइम में बहुत बड़ा एक्टर बनेगा, हमें पूरी उम्मीद है। और ऐसा सब चलता रहता है ज़िंदगी में, छोटा मोटा हादसे भी होना चाहिए, उससे सीखता भी आदमी।
मुनव्वर भी अब तीन महीने से ज़्यादा हो गए बिग बॉस हाउस में हैं, उनके घर पे किस तरह की तैयारियां चल रही है? I am sure घर पे इतनी तो उम्मीद होगी।
सब लोग बहुत एक्साइटेड है because हम लोगों को भी और उन लोगों को भी, सबको यही है कि इंशाल्लाह से मुनव्वर ही जीत के आना चाहिए। Because मेरे हिसाब से तो वो गेम बहुत या बोल रहे हैं सब लोग चार हफ्ते कुछ नहीं किया, नहीं खेला, तो because अब इंसान अंदर जाके आप कोई भी गेम में भी जाओगे तो वो चीज़ को समझने के लिए भी इंसान को टाइम चाहिए, सबका नेचर समझने के लिए कि आप कैसे खेलते हो, आप कैसे खेलते हो, तो उतना भी टाइम उन्होंने लिया है। उसके बाद उन्होंने बहुत अच्छा ही खेला है, तो ऐसा हो गया था। और फिर आयशा से रिलेटेड आप पूछ रहे थे तो मेरे को ये भी बोलना था कि जैसे उन्होंने बार बार उन पे ये ब्लेम भी लगाया, गाने लिखता है या गाने में साइन करता है या गाने के लिए मैसेजेस करता है, तो अभी तक का मुनव्वर के इतने गाने आए हैं, मुनव्वर के इतने वीडियोस आए हैं, इतना सब है, हमें तो कहीं आयशा कोई गाने में नहीं दिखी।
को एक्टर थे।
अगर उनके लिए गाना करते या गाने के लिए बात होती तो कहीं ना कहीं तो वो कोई ना कोई सॉन्ग में तो दिखती, क्लिप के लिए तो दिखती, वो कहीं नहीं थी। तो ये बात भी वो सरासर दिख रही थी कि वो फेक है।
और अगर वो प्ले बॉय ही होता तो सारी लड़कियां सामने आती ना, आज तो मौका था। अगर सब कुछ वो प्ले बॉय था तो सब लड़कियों को सामने आना था कि इतनी लड़कियां हैं, वो डिम्पल वाली, वो वाली, वो सब वही कर रही थी आयशा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं था। को एक्टर्स और भी जो थी उन लोगों ने आके वीडियो बनाया है कि मुनव्वर ऐसा बिल्कुल नहीं है, उसका नेचर बिल्कुल ऐसा नहीं है और वो बहुत हम लोग को उसके साथ रहने से कंफर्टेबल फील होता है। ये बात बिग बॉस के अंदर अंकिता और ईशा ने भी कहा है कि उसके साथ रहने से हमें कभी अनकंफर्टेबल फील नहीं होता, तो इससे साबित होता है वो बहुत अच्छा इंसान है।
मनारा के साथ भी उनकी जोड़ी काफ़ी बनाई जा रही है, हैशटैग भी चल रहे बाहर मुनारा, उस पर क्या कहना चाहेंगे आप लोग?
अब वो क्लियर दिखता है मनारा और मुनव्वर की एक फ्रेंडशिप है जिससे उन्होंने वो ये भी कहा है मुनव्वर ने कि उनका ज़्यादा क्लोज आना उनको अनकंफर्टेबल फील करता है, वो इसलिए नहीं, उनकी एक बहुत अच्छी बॉन्डिंग है और मनारा भी बिल्कुल ऐसी नहीं है, वो एक बहुत अच्छी मुनव्वर की दोस्त है और मुनव्वर ने उसको कम से कम चौदह हफ्ते उसका पूरा साथ दिया, सपोर्ट किया, हर चीज़ करी, लेकिन जब मुनव्वर की बारी आई तो किसी ने उसका साथ नहीं दिया।
और इसी के साथ ही क्या बताना चाहेंगे, मुनव्वर के जो बेटे हैं वो कहाँ हैं इस वक्त और उन वो कितने एक्साइटेड अपने पापा के हाथ में ट्रॉफी देखने के लिए?
वो तो अभी अब
एक्चुअली एक्चुअली उनके जो बेटे हैं ना वो उन अपनी फैमिलीज, उनकी जो खाला वगैरह बहन उनके साथ रहते हैं और वो इतना पब्लिकली नहीं आते ना, वो बच्चे को इतना हम लोग वो करते उन लोग, इसलिए वो बहनें सब खुश है और एग्जैक्टली बच्चे भी खुश है, सब खुश है, पूरा डोंगरी खुश है। इंतज़ार हो रहा है कब munawar faruqui आएंगे और हम लोग यहाँ ट्रॉफी का जश्न मनाएंगे।
हाल ही में अ, मुनव्वर का, विक्की का, अंकिता का काफ़ी झगड़ा देखने मिला था। आपने देखा होगा शुरुआत में अ, मुनव्वर का अंकिता के साथ काफ़ी अच्छा रिश्ता था, लेकिन वो गेम है ना, तो वो गेम तो इंसान को बदल ही देता। तो आपने देखा होगा जो झगड़े हुए, उस पर क्या कहना है आप लोगों का?
अंकिता और मुनव्वर बहुत अच्छे फ्रेंड्स थे, लेकिन विक्की की जो हरकतें थी आपने देखा, उसको झाड़ पे से खींचना ये करना उनको लग जाता। तो अब आ, वो रज्जाक भाई वाला है ना, रज्जाक भाई जाग जाता है तो वो डोंगरी गई ना, तो वो रज्जाक भाई जाग गया और उन्होंने गिरेवान पकड़ लिया, जो भी एक्स वाई जेड किया उन्होंने, और टनल तक कल छोड़ दिया। <laughs>
तो आपको क्या लगता है जो बोला था मुनव्वर ने कि टनल तक छोड़ूंगा विक्की को?
बिल्कुल बिल्कुल, समर्थ की लैंग्वेज आप देख रहे थे, समर्थ बहुत गलत लैंग्वेज में उससे बात करता था। उसने बोला था लाला तेरे को टनल तक छोड़ूंगा, उसको टनल तक छोड़ा। कल विक्की को भी टनल तक छोड़ दिया। अब देखते हैं नेक्स्ट कौन होता है।
वेल, ओवरऑल आप लोग क्या कहना चाहेंगे? अभी तक तीन चार, तीन ऑलमोस्ट तीन महीने ख़त्म हो चुके हैं, तीन महीने से ज़्यादा हो गया है इनफैक्ट। घर पे क्या माहौल है, मतलब मुनव्वर को याद करने में कितने बिजी हैं लोग, उनकी सिस्टर्स ने भी बीच में इंटरव्यू दिया था, बिग बॉस से आने के बाद क्या बातें चली थी, मतलब वो लोग तो देख कर आए थे घर में।
बात सिर्फ ये है कि सब लोग पहले तो वो जब इंटरव्यू दिए थे और वो आए थे तो वो यही सब लोग की बात यही थी कि वो वैसा नहीं है, उसको क्यों दिखा रहे हैं। प्लस वो एकदम जॉली नेचर है, वो आप लोग ने भी देखा होगा वो अकेले बैठ के रोते हैं और वो अपना किसी से ज़्यादा शेयर नहीं करते, तो उसी से समझ में आता है कि वो बहुत सेंसिटिव है, पर वहाँ पर नहीं दिखा रहे हैं वैसा, इसीलिए ना उनकी ज़्यादा लड़ाई जो भी हुआ है अभी ये गेम से रिलेटेड हुआ है, और उसके बाद भी जब गेम ख़त्म हो जाता है तो वो अपनी लड़ाई को कंटिन्यू रख के जैसे सब प्लेयर्स लोग खेल रहे हैं कि अभी तुमसे मेरी बात नहीं करनी, मुझे तुमसे बात नहीं करनी, बट वो वैसे नहीं करते। अंकिता से भी जैसे आपने बोला अभी कि उनकी वो लास्ट वाले मिर्ची वाले टास्क को लेके जो कुछ हुआ था, बट उन्होंने अभी वो चीज़ को लेके लेंदी नहीं किया, नॉर्मल है। तो वो ऐसे होता है कि नहीं बस ये है कि वो जैसा है वैसे दिखाए, सब बता रहे हैं वो वैसा नहीं है।
घर में आपको मुनव्वर का सच्चा दोस्त कौन लग रहा है अब तक?
इस वक्त तो अभिषेक लग रहा है, लेकिन कभी-कभी वो भी फिर जाते हैं। लेकिन गेम में कोई किसी का दोस्त नहीं होता वहाँ पे। अंकिता थी, फिर बाद में विक्की की वजह से अंकिता भी दूर हो गई, लेकिन अभिषेक और अंकिता से थोड़ा बॉन्डिंग है उनका, बाकी किसी से मुझे नहीं लगता। और मनारा से था, लेकिन बहुत इरिटेट करते। ठीक है, मनारा का अपना एक लेवल है फ़ैन का, हम लोग भी पसंद करते हैं मनारा को, बट मुनव्वर के आगे कोई पसंद नहीं आता है, ऐसा है।
लास्टली आप लोग ट्रॉफी किसके हाथ में, मतलब टॉप थ्री में किसको देख रहे हो और ट्रॉफी किसके हाथ में देखना चाहते हो?
मुझे ऐसा लगता है कि टॉप थ्री में अंकिता, अभिषेक और मुनव्वर होंगे, लेकिन डेफिनेटली मुनव्वर के आगे कोई नहीं है। munawarfaruqui ही ट्रॉफी जीतेंगे और वन साइड उनको वोटिंग हो रही है और मैं समझता हूँ हंड्रेड एंड टेन परसेंट ट्रॉफी डोंगरी आएगी।
आएगी इंशाल्लाह, ज़रूर आएगी, क्योंकि वैसे उनके फैमिली में भी बहुत एक्सपेक्टेशंस है टू बी ट्रॉफ़ी के लिए, और हम लोगों को भी बहुत है। और उनका जो फ़ैन फॉलोइंग है, जैसे आज उनके इतने इंस्टाग्राम्स के वो देखेंगे तो बहुत जो इंसान है ना छोटे से शुरू करता है ना, वो उन्होंने अपने इसमें काम में कभी वो नहीं किया कि मुझे घमंड आ गया है, मुझे वो हमेशा अपने फैंस के लिए, उनका जब भी लॉकअप का था तो वो आए डोंगरी ट्रॉफी लेके, ऐसा नहीं कि मैं सिर्फ बोलता हूँ, तो इसीलिए उनको ही जीतना चाहिए to be honest.
Thank you so much guys. So जैसे कि देखा आपने मुनव्वर के फ्रेंड्स कितने एक्साइटेड है उनके हाथ में ट्रॉफी देखने के लिए, तो आप भी हमें कमेंट करके ज़रूर बताना क्या लगता है आपको कौन होगा बिग बॉस सत्रह का विनर।
मुनव्वर भाई, we are with you. Trophy तो डोंगरी आएगी अट्ठाईस जनवरी को, बर्थडे और ट्रॉफी का सेलिब्रेशन डोंगरी पे ही बनेगा।
Trophy तो डोंगरी ही आएगी बर्थडे के दिन साथ में होगा इंशाल्लाह।